आज हम डिजिटल युग में जी रहे हैं। इसके बड़े अप्रत्याशित परिणाम सामने आ रहे हैं, जिसकी कभी कोई कल्पना तक नहीं थी, वो सब कुछ हो रहा है। एक नया शब्द काफी प्रचलित हो रहा है, ऑनलाइन। नाम तो सुना ही होगा। कोरोना काल में आन लाईन क्लासेस ने एक नया आयाम जोड़ा था। घर बैठे बस आन लाईन आर्डर करो, कुछ भी मंगा लो। ये आन लाईन का करिश्मा था। भूख लगी हो तो आन लाईन भोजन मंगा लो। सुबह सुबह दूध, साग सब्जी लेने मंडी कौन जाए, फोन घुमाओ, आन लाईन सब्जी मंगा लो। फैसिलिटी का आलम ये कि ऑफिस जाने के लिए रोज एक नई ड्रेस देने व लेने की ऑनलाइन व्यवस्था सुनिश्चित कर लो। दवाएं चाहिए ऑनलाइन हाजिर। नए कपड़े खरीदने हैं, फोन घुमाएं, कपड़े घर पर ही मंगा कर पसंद कर लें। आजकल फेसबुक पर एड चल रहे हैं, आंख व कान टेस्ट कराना है, बस फोन घुमाएं, आपकी आंख व कान टेस्ट करने घर आ जाएगा। फोन घुमाते ही आपके सारे मेडिकल टेस्ट घर पर हो जाएंगे। इमरजेंसी में मेडिकल सलाह भी मिल जाएगी। सुना है मोबाइल शौचालय भी शुरू हो गए हैं। जब चाहे तब ऑनलाइन कॉल करिए, शौचालय हाजिर। कृषि क्षेत्र में एंट्री अभी बाकी है। मैं ये सब क्यों लिख रहा हूँ? ये बताने के लिए कि पहले हम कुछ भी खरीदते थे, बाजार जाना पड़ता था, लेकिन भाई अब बाजार आपके पास आएगा। पहले आप अपने मनपसंद के हिसाब से चीजें खरीदते थे, आज बाजार आपको घर बैठे जो दिखाएगा वही खरीदना है। ऑनलाइन भारत के अर्थतंत्र के लिए फायदे के बजाय घाटे का सौदा सिद्ध होगा। नेतागण डिजिटलीकरण की तारीफ करते नहीं अघाते। वे इससे करप्शन खत्म होने की बात करते हैं, जबकि करप्शन पहले से कई गुना अधिक बढ़ा है। उन्हें इस बात का अनुमान ही नहीं है कि वे घोर बेरोजगारी उत्पन्न करने के साथ आम घरेलू बिजनेस व दुकानदारी को जड़ से उखाड़ रहे हैं। घरेलू बाजार का 60 प्रतिशत मॉल के खाते गया। अमेजन व अन्य मॉल भारत की 50 प्रतिशत खरीदारी चट कर चुके हैं। बस थोड़ा और रुकिए, ये बीमारी ग्रामीण आंचल में पहुंच जाएगी। विश्वास मानिए, 60 प्रतिशत भारतीय बाजार अंतर्राष्ट्रीय बिजनेस कंपनियों के पास होगा। दूसरी तरफ आम आदमी की खरीद पावर और घटी है। हमारे लघु धंधे समाप्त होने का कारण ही यही है, कोई खरीदार ही नहीं है। जब एक बड़े नेता से पूछा गया तो उनका उत्तर था, जब बदलाव होता है तो एक पीढ़ी का नुकसान तो होता ही है, इसे सहन करना ही पड़ेगा। यानी कि बेगारियों बेरोजगारों को सड़कों की धूल चाटना पड़ेगा। नोटबंदी में जमा पूंजी निकाल घर चलाया। कोरोना काल में अपनी शेष जमा पूंजी निकाल जिंदगी बचाई, लेकिन पूंजीपतियों की पूंजी हजारों गुना बढ़ गई। मतलब धन मुट्ठी भर पूंजीपतियों के हाथों में संचित हो गया। प्रश्न है, इस समस्या से छुटकारा कैसे मिले? इसका एक ही इलाज है, हर दुकानदार अपनी ऑनलाइन क्वालिटी सप्लाई शुरू करे। लोगों को चाहिए वे विदेशी कंपनियों से अपनी रोजमर्रा की चीजें न मंगा अपने घरेलू दुकानदारों की मदद करें। अन्यथा बस थोड़ा वेट करें और एक और ईस्ट इंडिया कंपनी के दुष्परिणामों का मजा लें।